अक्टूबर का महीना आ गया है और दोस्तों अक्टूबर के महीने में सबसे ज़्यादा लगाया जाने वाला पौधा है Petunia. जो Petunia है ये एक तरह का विंटर सीजनल फ्लावरिंग प्लांट है। सभी जगह नर्सरीज़ में आप देखेंगे तो ये सबसे पहले आपको पौधा मिलेगा, क्योंकि जो Petunia का पौधा है ये दोस्तों फूल ही इतने देता है कि सभी का ये फेवरेट प्लांट माना जाता है। आप इसको कैसे ग्रो कर सकते हो, कौन सा फर्टिलाइज़र आपको इसको देना चाहिए, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों सबसे पहले जो हमारे पास जो Petunia के पौधे होते हैं ये पूरी तरह धूप में चलने वाले पौधे हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि इनको सुबह से 9 बजे से लेकर शाम तक 5 बजे की धूप भी अगर आएगी तो ये अच्छे से झेलेंगे और उनमें से बढ़िया फूल देंगे। इसके साथ जो Petunia का पौधा है ये एक तरह का जो पौधा है ये ऊपर को कम जाता है, फैलता ज़्यादा है, इसलिए इसको ऐसा गमला दें, चाहे बोनसाई टाइप पॉट्स आप दे सकते हो जिसमें से जो इसको स्प्रेडिंग के लिए ज़्यादा एरिया मिले और चाहे उसकी डेप्थ है वो कम हो, क्योंकि Petunia की जो जड़ें होती हैं वो बहुत ज़्यादा पतली होती हैं, इतना ज़्यादा उसको इफेक्ट नहीं पड़ता अगर आप उसको कम डेप्थ वाला जो पॉट है वो दे देंगे। इसलिए ये चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है अगर आप करेंगे। और इसके साथ ही दोस्तों जब भी आप Petunia का पौधा लगाते हो इसके लिए सॉइल मिक्सचर जब बनाना होता है तो ये याद रखें कि इसकी जड़ें जैसे मैंने आपको बताया है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती हैं, नरम होती हैं। इसके लिए उसमें 60% नॉर्मल सैंडी सॉइल या आप कह सकते हैं ऐसी मिट्टी डालें जो बिल्कुल पोरस हो, और उसमें 20% कंपोस्ट डाल सकते हो, 20% कोकोपीट डाल सकते हो। उन सभी चीज़ों को मिक्स करके आप इसका जो सॉइल मिक्सचर है उसको प्रिपेयर कर सकते हो। मेरे पास जो सभी Petunia के पौधे हैं ये मैंने आठ से, छः से आठ इंच के गमले में लगाए हुए हैं जो बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। आप देख सकते हो ये मेरे लास्ट ईयर के पेटूनियाज हैं। अभी तो फ़िलहाल मैंने इसके बीज लगाए हैं, अभी थोड़ा सा बीज टाइम ले लेंगे। और आप इसकी मिट्टी अभी देख सकते हो मेरे पास जो है मॉइस्ट है और इसमें पानी बिल्कुल भी आप नहीं कह सकते कि बिल्कुल डैम्प है या फिर इसमें फंगस लगने के चांसेस हैं। हमेशा ऐसी मिट्टी बनाएं जो मॉइस्ट भी रहे और साथ के साथ वो ज़्यादा से ज़्यादा पौधे को फंगस भी ना लगाए, ज़्यादा जो हमारे पास मिट्टी है उसमें पानी ना रुका रहे। जैसे आप ये मिट्टी देख सकते हो जो सैंडी सॉइल है वो मैंने बनाई हुई है। और Petunia के पौधे को आप हैंगिंग बास्केट्स में भी लगा सकते हैं। बहुत सारे हमारे जो व्यूअर्स हैं या फिर मैं भी इनको हैंगिंग बास्केट में लगाना पसंद करता हूं, क्योंकि ये एक तरह का one of the best plant है अगर आप लगाना चाहेंगे। और इसके साथ ही दोस्तों अगर आपको ऐसे Petunia के बीज चाहिए तो आपको गार्डन दोस्त की वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वहाँ पे बहुत सारे कलर्स आपको लिस्ट किए मिलेंगे सिंजेंटा ताकि वैरायटी के, आप जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों जो आप देख सकते हो पेटूनियाज़ हैं, इन पे फूल आने का एक ये भी कारण है कि मैं इनमें फर्टिलाइज़र डालता हूँ जो है ज़ीरो ज़ीरो फिफ्टी पोटाश। क्या होता है काफ़ी बार हमारे पास पौधे एडल्ट स्टेज पे आ जाते हैं, बहुत अच्छे से उनकी जो ग्रोथ है वो चालू रहती है पर उन पे फूल कम आते हैं।
उस वक्त क्या होता है कि आपके पौधे में पोटाशियम की कमी रह सकती है, जिसके कारण जो आपका पौधा है बढ़िया तरीके से ग्रो नहीं कर पाता है। मैं क्या करता हूँ, अगर मेरे पास ऐसा कोई प्रॉब्लम आती है कि मेरे पौधे में अच्छे फूल नहीं आ रहे हैं, तो मैं करीब दो ग्राम इसका एक लीटर पानी में मिक्स कर लेता लेता हूँ और उसके बाद इसको बढ़िया तरीके से पौधों के ऊपर स्प्रिंकल कर देता हूँ, स्प्रे कर देता हूँ, या फिर क्या करता हूँ कि इसको वैसे ही मिट्टी में हम डाल सकते हैं। उसके साथ क्या होगा, पौधे को जितना ज़्यादा पोटाशियम की ज़रूरत होगी पौधा उतना ले लेगा और साथ में जो फ्लावरिंग है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगी, ब्रांचिंग भी अच्छी आएगी। और तीसरी चीज़ ये है कि इसमें अगर आप सीड पॉट लेना चाहते हो, सीड पॉट भी बहुत अच्छी क्वालिटी के बनेंगे। याद रहे कि आप अगर ये लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने पौधों के लिए बनाना चाहते हैं तो 20 दिन का गैप ज़रूर डालिए। 15 दिन का भी आप कर सकते हैं सर्दियों में, पर ज़्यादा से ज़्यादा जब जनवरी के बाद थोड़ी सी धूप ज़्यादा पड़नी शुरू हो जाती है उस वक्त आप 20 दिन का गैप रख सकते हैं। मैं आप देख सकते हो कि इसमें ए, मिट्टी में डाल रहा हूँ, तो आप इसका नॉर्मल फॉइलर स्प्रे भी ले सकते हैं। मैं फॉइलर स्प्रे इसलिए नहीं, नहीं ले रहा था क्योंकि बहुत अच्छे खासे फूल खिले हुए थे। मैं नहीं चाहता था कि अगर ए, ये ख़राब हो जाएं, क्योंकि पानी लगने के साथ आपको पता है हर एक फूल है जो पेटल्स हैं वो थोड़ी सी ख़राब रह हो जाती हैं, इसीलिए। और आपका petunia का पौधा जल्द से जल्द फूल निकालने शुरू कर देगा। इसको आप अभी बीज से भी लगा सकते हो अगर आप लगाना चाहें, क्योंकि इसका सही समय चल रहा है। बीज जब भी लगाते हैं, मैं आपको पहले भी बहुत बारी बता चुका हूं और मेरी वीडियो भी आई है और भी एक आएगी कि जो इसके बीज हैं उनको सनलाइट चाहिए होती है जर्मिनेशन के लिए, उनको लाइट चाहिए होती है जर्मिनेशन के लिए। ये क्या होता है कि हम दूसरे बीज जो हम लगाते हैं उनको हम ऊपर से कवर करते हैं जो सही है, पर काफ़ी जो बीज हैं बहुत ज़्यादा हल्के होते हैं, छोटे होते हैं, उनको कवर करने की ज़रूरत नहीं होती है। आप ये पौधे जाकर देख सकते हो कितनी ज़्यादा बेस्ट क्वालिटी के जो फ्लावर्स हैं ये खिले हुए हैं। इसके पीछे यही कारण है, मैंने इसकी सॉइल मिक्सचर अच्छे से बनाई है, धूप में रखा है और साथ में इसका फर्टिलाइज़र है उसमें कमी नहीं होने दी है। और इसके अलावा petunia को आप बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। जी हाँ, ये बहुत ही ईजी टू ग्रो है कटिंग के लिए। आप एक हार्ड कटिंग लें और उसको 10 दिन के लिए आप नॉर्मल मिट्टी में लगा दीजिए, उसके बाद आपको पता चलेगा इसकी ग्रोथ चालू हो जाएगी और रूटिंग 15 टू 20 डेज़ में आपको विजिबल देखने को मिल जाएगी। काफ़ी बार क्या होता है, हमारा petunia खिलता रहता है, खिलता रहता है और एक जगह पे एक इसका ऐसा टाइम आता है ये बिल्कुल फ्लावरिंग स्टॉप कर देता है। उसके पीछे क्या कारण होता है दोस्तों, आप इसकी पिंचिंग डेड हेडिंग नहीं कर रहे हैं। पुराने जो फ्लावर्स हैं वो खिलकर हट जाते हैं। क्या होता है, उन पे बीज बनने शुरू हो जाते हैं। अगर आप बीज अर्ली स्टेज में नहीं जाते हो तो उसके अलावा आप नए फूल को खिलने दें और उनको आप हटा सकते हैं, जिसके साथ पौधे की एनर्जी है वो कंज्यूम नहीं रहेगी। आप देख सकते हो सीड पॉट इसके बहुत जल्दी से बनना शुरू हो जाते हैं। अगर आप बाई चांस बीज इसके बचाना भी चाहते हो तो अप्रैल के मंथ का इंतज़ार करें, क्योंकि अप्रैल के महीने में इसके बहुत अच्छे सीड पॉट्स बनते हैं उस वक्त आप इनके बीज हैं वो तैयार कर सकते हो नेक्स्ट सीज़न के लगाने के लिए। ऐसे ही दोस्तों बहुत सारे जो petunia के कलर्स हैं रंग बिरंगे अपने गार्डन में आप ऐड ज़रूर कर सकते हो, आपको करने भी चाहिए, क्योंकि ये एक तरह का one of the best flowering plant है और मेरा एक फेव-, फेवरेट फ्लावरिंग प्लांट है मैं कहूँगा, क्योंकि ये बहुत कम आप कह सकते हैं साइन शो करता है मरने के या फिर ऐसे जिसकी हमें ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। इसलिए आप इसमें फर्टिलाइज़र अच्छा सा डालें, जो ट्वेंटी डेज़ बाद आपको डालना है, उसके बाद आपके पौधे की जो ग्रोथ है बहुत अच्छे से होती रहेगी। इसके अलावा अगर आपका कोई और क्वेश्चन है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूंगा। प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को शेयर एंड लाइक ज़रूर करिएगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको कैसी ये वीडियो लगी। Please please do subscribe to my YouTube channel also. Don't.